हेलो वाट्स आप गाइस माइम इस पिनोथ बादूर थापा एंड तूडे इन इस पीड़ोगे वेविल सी ओट क्रेट अ क्यामरा आइकन यूजिंग प्योर सीसे इन हिंदी तो चले गाइस सुरू करते हैं सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा और एडवांस टूटोरियल इन हिंदी इन 2020 की पर अड़ी बहुत सारे ओसम वीडियो अप्रोड कर चुका हूं गाइस आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरू चेक आउट कीजिए आपको बहुत मजाने होला और गैस तो देखिए आज का बड़ी बहुत ज्यादा ओसम एंड बहुत ज्यादा इन्पॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम CSS को एक next level लेके जाएंगे एंड यह देखेंगे कि कैसे अब हम आइकन्स करेट कर सकते हैं विद यहां पर आप देख सकते हो गाइस मेंने तो आप colours आप देख़ें और यहां पर देख सकति हो यह जो पार्ट आपको दिखाए böyle that is your power onend off basically camera की एक इंड़ी तो यहां पर आप देख कर सकति हो तो guys आप देखी सकती BMW का logo अब हो इसा मजली जिए basically ये lens है ठीक है हमारे camera का so एक layer ये दूसरा dark layer and then तीसरे layer के अंदर ये 4 different colors है ये किस तरीके से add क्या हो मैं आपको बताऊंगा and हलका हमने box shadow यूश किया हुआ तो guys ये है एकदम simple but इसको हमें करना कैसे है with the help of CSS वो मैं आपको बताऊंगा and ये बताऊंगा कि सही तरीका क्या है कम से कम code में better result पाने का सही तरीका क्या हो मैं आपको बताऊंगा so guys बताना चाहूँगा में डेल ये से awesome videos करेट करता रहता हूँ अभी तक अगर आपने मेरे चैनल था पर technical को सब्सक्राइब नहीं किया please guys subscribe कर लीजिए का right side में create color का bell icon एक घंटी दिखाए देगा hit कीजे click कीजे ताक आप डेल ये से awesome videos को miss ना करे और guys तो आप देख सकते हूँ मैं आपने VS Code editor पे आचुका हूँ css उस करने वाला हूं तो simply html5 इस तरगी से मैं लिख देता हूं this is it देखो guys मैं क्या करता हूँ एक डीब देता हूँ basically मुझे अपने जो मेन कैमरे उसको perfectly center में रखना है उसके लिए मैं एक center डीब ली मैं यहां पर चलता हूँ एक camera करके मैं इस तरह की से नाम देता हूँ camera underscore body basically मेरा जो main camera का body होगा ठीक है उसके अंदर मैं चलता हूँ and इसको एक class देता हूँ जहां पर होगा मेरा camera का lens camera underscore lens ठीक है ठीक है इस तरह के नीचे चलता हूँ एक डीब लेता हूँ इसको class में देता हूँ जहां पर होगा मेरा camera spelling से लिखना खाली है ठीक है camera underscore flash camera का जो flash है और कुछ नहीं ठीक है and now अब यह जो हमारा जो यह 3 layer है ठीक है वो 3 layer guys आप easily कर सकते हूँ लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि एकदम सही मलब सिर्फ एक line के code से कैसे आप कर दोगे and यहां पर मैं लिख देता हूँ इस तरह कैसे camera underscore lens जी हां guys इसको आप चाहो तो एक डीब के अंदर दूसरा डीब दूसरा डीब के अंदर तीसरा डीब basically deep and then इसके अंदर एक और डीब उस डीब के अंदर एक और डीब आपको कर सकते हूँ लेकिन वो सही नहीं है वालाब सही है लेकिन किसले guys एक्ट्रा और दो डीब लेना जब हम एक ही डीब से काम चला सकते and before after pseudo elements तो है हमारे पास right तो यह बहुत awesome होने वाला guys ठीक है सो बस इतना ही हमारे HTML का पार्ट था मैं यहाँ पे चलता हूँ एक सेकंड टाइटल को में कर देता हूँ camera icon ठीक है basically उपर दिखाई देगा और कुछ नहीं यहाँ आप आप देख सकते है all right guys आप में क्या करूँगा यह जो मेरा पार्ट यहाँ पे लेकर चलता हूँ all right guys तो आप देख सकते हूँ मैंने दोनों को side by side रख दिया है and मैंने अपना live server on कर दिया तो the moment मैं यहाँ पे एक line का भी code में change करूँगा automatic इधर reflect हो जाएगा ठीक है so मैं इस तरह की से चलता हूँ style and हमेशा की तरह का इस में बोलता है universal operator आप लीजिए simply ठीक है यहाँ पे आप जाएए margin 0 आपका जो padding होगा padding 0 and then हमेशा की तरह box sizing border box simple इतना and हमें मालूम है हम before and then after के साथ खेलने वाले है so मैं यहाँ पे चलता हूँ before मुझे before and after के साथ भी यह same property add करनी पड़ीगी and then मेरा होगा यहाँ पे after ठीक है यह बहुत important है guys अब इसको हमेशा add करके रखना ठीक है चलो इतना मेरा काम होगी अभी मैं क्या करता हूँ ठीक यहाँ पे चलता हूँ मैं चाहूँगा कि मेरा जो browser उसका by default font size 10 pixel रहे तो वह मैं बहुत easily कर सकता हूँ simply you know font size की value अगर मैं 62.5% देता हूँ तो इतना easily मेरा काम होगी है अब मैं क्या करता हूँ काईस यहाँ पे simply चलता हूँ मेरे पास basically एक code है यह वाला आप देख सकते हूँ मैंने basically यह चार variables को copy कर लिया है and in case आपको doubt है कि यह क्या चीज़े मैंने क्या है copy की adjust अभी इस बताना चाहूँ का मैंने कुछ special नहीं किया मैं basically यह जो colors के नाम है यह बार बार मुझे use करना है तो मुझे इसको बार बार टाइप ना करना पड़े इसलिए मैंने इसको एक variable में store कर देए अब मैं खाली इसको call करूँगा तो automatic ओ color वहाँ पे add हो जाएगा ठीक है पता हूँ SSL value दूँगा यह वाली जो color है ठीक है basically मैं क्या करता हो देखो गाइस trick क्या है कोई भी color आपको पसंद आया तो copy कर लो ठीक है इतना मेरा काम हो गए इसको थोड़ा सा मैं ऐसे कर देता हूँ और इसको भी थोड़ा सा इधर पर में लेकी चलता हूँ इतना मेरा काम हो चुका भी गाइस में क्या करता हूँ मेरा जो मेन क्यामरा का बॉड़ी है उसके साथ हम खेलते है सिंपल तो ऐसे चलता हूँ इसकी जो विड्थ होगी अ कम्प्लीट पर्सन लिखने जा रहा था मैं बेसिकली मैं दे देता हूँ 15 रैम 150 पिक्सल ठीक है इसकी जो हाइट होगी अगें 15 150 पिक्सल ठीक है क्योंकि मैंने यहां पे जो कोड लिखा है आप्टर इस वान रैम उल इकवल टू 10 पिक्सल तो 15 इंटू 10 150 ठीक है इतना मेरा काम होगे यहां पे इनका जो बैग्राउंड कलर होगा अगर मैं सेफ करता हूँ आप देख सकते हूँ यहां पर आपको यह वाइट कलर का दिखाई दे रहा बेसिकली आपको एकदम पॉफेक्ट स्क्वार मुझे स् लुकिंग ओसम ठीक है इसको थोगा से कम जूम कर देता हूँ इतना मेरा काम होगे लेकिन बैग्राउंड कलर अल्डेडी मेरे पास है यह रहा इसको मैं कॉपी करता हूँ और वह जो बैग्राउंड कलर है उसको बहुत इजी लिए मैं सिंप्ली लिखूंगा वैर एंड उ इस सुपर डूपर इजी अगर मुझे सेंटर पर चाहिए तो इसको पर भी मैंने वीडियो बनाया है इसी सीरीज में है तो आप जरू चेक आउट कीजिएगा बॉर्डर रेडियस मेरा काम हो चुका अभी मैं क्या करता हूँ मुझे बॉक्स हैडो ची ठीक है बॉक्स हैड इसको कितना ब्लर करना है मुझे इसको 1.2 रैम इतना मुझे ब्लर करना है बैसिकली 12 पिक्सल का ब्लर तो आप देख सकते हूँ कुछ वो इतना ब्लर हो जाता है लेकिन मुझे इतना डार्क ब्लर नीचे मुझे अब इस पर स्प्रेड करना है तो मैं 1-1 रैम का स्प्रेड डाइड कर देता हूं अब आप देख सकते हूं कितना ओसम दिख रहा है यह राइट इतना ही में रहने देता हूं चलो ज्यादा कुछ हेड़ना नहीं है लेकिन मेरे पास एक बैग्राउंड कलर है अगर मैं आपको बतता हूं तो यह रहा वो बैग्राउंड कलर ठीक है क्यों क्योंकि थोड़ा डार्क लग रहा मुझे थोड़ा सा लाइट चाहिए और चलता हूं एंड इस तरह की से पेस्ट कर देता हूं दिस इजिट गईस नव यह थोड़ा बैटर दिख रहा है तो सा कम जूम कर देता हूं इसको आप लोगों के लिए में चलो ठीक है इतना मेरा काम होगी है इतना मैं चलता हूं एंड गाइस मुझे एक्च्वल में क्या करना पड़ेगा यहां पर पोजिशन भी देना पड़ेगा सो पोजिशन रिलेटिव रख देता हूं क्यूंकि उसके अंदर आप बहुत कुछ आने वाला ठीक है तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं तो अभी मुझे यह चाहिए यह वाला पार्ट क्यामरा का जो बेसिकली अपना यूनो बटन है वो ची एंड आई जस्ट रिलाइस कि मैंने यहां पर लेंस लिख रखा है इसको मैं बटन कर देता हूं चलो ठीक इसको ही मैं कर लेता हूं कॉपी यहां पर मैं चलता हूं पे क्लर दे देता हूं and that is guys I think मैंने क्या लिख रहा का यहां पर आप देख सकते हूं power button ठीक है इसको कर लेता हूं copy and यहां पर मैं कर देता हूं paste the moment यह करता हूं आप देख सकते हूं मुझे कुछ हो इस तरीके से दिखाई दे रहा है and it's super duper easy now guys मैं position जाओंगा यहां पर simply absolute क् माइनस पॉइंट एक जितना दिया था हाइट उतना ही टॉप में उपर जाना चाहूंगा लेफ्ट में let's go with 2 रैम अपनी मर्जे से जितना जाना हो जाहिए है कि ने लेकिन यह मुझे सही लगा सो में इतने में चला गया अब मैं क्या करता हूं काईस border यह वाला वैल्यू मुझे चाहिता basically border top left radius में मैं पता क्या करूंगा मैं simply same वही 8 रैम दूंगा तो आप देख स सब्सक्राइब को प्योंगा ना इट्स लुकिंग ओसम एंड हमारा केमरा बटन का काम भी हो गया सो इट्स डैट सुपर इजी था एकिनी सो काईस कितना इजी था यह एकिनी ना यह काम का फ्लेस के साथ मुझे डिल करना आपको देखो काईस में step by step एक चीज अब हम देख जाता हूं इसकी जो width होगी basically एक सेकेंड की spelling आप एकदम सही लिख दीजिए लेट्स को विद तू रैम क्योंकि वह पॉफेक्ट एक सर्कल है एंड वीड थन हाइट मुझे सेम देना पड़ेगा सर्कल बनाने के लिए बॉडर रेडस में चलता हूं 50% कंट्रोले से आपको से absolute लिखता हूं में and absolute पॉफेक्ट ठीक है spelling सही लिखना बाकी तो कुछ भी नहीं and guys अब मैं क्या करता हूं इसकी जो right वाली जो value है वो में let's go with 2 रैम क्या होता देखते है एक बार all right पॉफेक्ट है मैं क्या करता हूं इसकी जो top की value होगी let's go with 1 रैम and let's see कैसा दिखते है and this is it guys कितनी easily यह हो गया है कि नहीं मैं क्या करता हूं यह जो box shadow है इसको करता हूं copy and यह जो camera जो था मेरा ठीक है camera का जो flash वहां पे मैं paste कर देता हूं and आप देख सकते हो guys कितना nice एक हलका सा effect दिखाई दे रहा है so यही beauty उती छोटी छोटी चीजे आपको ध्यान में रखना होगी मैं दूंगा 110 पिक्सल ठीक है इसकी जो हाइट होगी काई सोभी मैं सेम दूंगा क्योंकि अगेन यह भी तो आपका perfect square बन रहा है ना है कि नहीं तो सबसे पहले गाईस यह जो बाहर का white background जो आपको दिख रहा वह में create करूंगा and then before and then after की मदद से इसके अंदर की बा as it is रखता हूँ अब मुझे यह center में चाहिए ठीक है and आपको मालूम है वह basically हमारे camera body के अंदर आते है यह सब so मैं चलता हूँ again same way property लिखना display grid यहाँ पर मैं चलता हूँ place items and simple center तो perfectly center में आगे है कितना मतलब कितना easy है guys अभी मुझे वापस इसको position relative देना पड़ेगा control एशेप करता हूँ क्योंकि इसके अंदर मुझे 2 case साथ और खेलने है right simple and simply मैं क्या करूंगा यह जो आपको दिख रहा है box shadow इसको copy करूंगा paste करूंगा and देखो guys यहाँ पे भी बहुत awesome हमें यह लग रहा ह ठीक है चलो मेरा इतना काम तो हो गया मैं क्या करता हूँ अभी ठीक इसके नीचे चलता हूँ and 3 तरिक लिए इसको तुरा सावर जूम कर देता आप लोगों के अब मैं क्या कर रहा हूँ कि यह जो मेरा part है इसको मैंने की copy यहाँ पे मैं चलता हूँ and let's go with before ठीक है देखो guys से में ही चीज है उसके साथ भी से में ही चीज है इसको मैंने की copy खाली मुझे क्या करना है यह जो 11 लिखा है यह 11 के बदले guys मैं खाली 9 लिख दूंगा this is it खाली मुझे 9 लिखना है and आपको basically पता नहीं चलेगा वह क्योंकि guys उसका you know color कुछ और है तो यहाँ पर हमारे पा मुझे अभी भी वह मेरा यह जो मेन कलर है वह दिखनी रहा है ठीक है उसका रीजल में बताता है and it's super easy कि जब भी आप फिफोर एंड आप्टर स्यूड़ करोगे एक प्रॉपर्टी है जो हो ना ही चीए and that is your content चाहे हो ना हो आपको content property लिखके empty छोड़ देना है and the moment में यह add करता हूँ आप देख सकते हूँ मुझे वह वहाँ पे दिखाई दे रहा है and बहुत awesome दिख रहा हो ठीक है अभी same guys में क्या करूँगा यह जो मेरा display grid place item center जो है मेरा यह जो camera का जो lens है ठीक है वहाँ पे चलके add कर दूँगा यह perfectly मेरा center में आ गया देखो कितनी easily अभी 9 by 9 जो था अगर मैं यहाँ पे चलके इसको में 5 by 5 करता सो आप देख सेकते कुछ वह इस्तिरगी से हो चुक है and guys एक problem यह है कि मैंने इसको after तो किया ही नहीं मुझे इसको करना पड़ेगा after control save करता अब आप देखोगे guys यह कितना awesome दिखाई दे रहा है कि नहीं लेकिन मु एंगल में यह color जो change हो रहा है वह हम कैसे कर सकते हो मैं आपको बाता हूं ठीक है and अभी आप देख सेकते हूं कैसे तो सिर्फ एक की color है and विल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है तो वह जो सबकुछ एकदम perfect कैसे हो रहा मैं आपको बाता तो उसके लिए हमें क्या करना है य सुपर डुपर easy and मैं बताना चाहूंगा guys उसके लिए मेरे पास already code है यहाँ पे and यह कोई code ऐसा भी कि कोई खाना खजाना वाला type भी नहीं है तो guys से बहुत ही जादा simple है इसको मैं हटा आता हूं control आख save करता हूं and this is it guys हो गया मैं ने किया किया खाली border top, border right, border bottom and then border left and खाली वही simple कितना उसका width कौन सा property like solid and then color सबका अलगा अलग color दे दिया border top, right, bottom, left and this is it guys अब आप देख सकते हो कि हमारा camera icon बनके ready हो चुका है तो guys आपको आज का video कैसा लगा मुझे नीचे comment करके आप जरूर बता हो guys मैं जरूर मुझे जानना है आपको कैसा लग रहा ये video लेकिन मुझे आप बता हो guys आप अगर इसको first time देख रहे थे and अगर आपके mind में ये था कि ये कैसे create होता था but guys मैंने आज इसका राज खोल आप देख सकते हो guys किस तरीकी से हम इसको create कर सकते थे and the best part है कि guys आप code देखोगे HTML तो बहुत छोटा सा था वो तो guys ये हैना एकदम awesome तो guys प्लीज आपको कैसा लगा नीचे comment जरू कीजेगा ठीक है and इस video को एक like जरू कर दीजेगा मुझे बहुत खुशी होगी and अपने होगा guys 3,000,000 subscribers and मैं daily ऐसे awesome videos create करता रहता हूँ so guys please मैं चाहूँगा अब भी तक अगर आपने मेरे चैनल था पर टेकनिकल को subscribe नहीं किया subscribe कर लीजिएगा right side में create color का bell icon एक घंटी दिखाई देगा hit कीजे click कीजे ताकि आप daily ऐसे awesome videos को miss ना करे and कुछ भी doubt हो तो वे फिकर हो हुआ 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 है